डॉक्टर बोल के जितने भी पॉइंट्स पाए गए हैं और बताए गए हैं, डॉक्टर बोल के द्वारा बताए गए सारे बिंदु कहाँ पर है? हमने समझा था कि हड्डियों के कोने पर स्थित हैं। जैसे एक हड्डी है, एक लंबी हड्डी है, लंबी बोन है जिसे लॉन्ग बोन कहते हैं। तो इस लॉन्ग बोन की एक कॉर्नर पर एक पॉइंट है और दूसरे कॉर्नर पर दूसरा पॉइंट है, हालाँकि बीच में भी पाए जा सकते हैं। तो हम कोने के पॉइंट भी देखेंगे, बीच के भी पॉइंट देखेंगे। डॉक्टर बोल ने पाया कि जब हड्डी के आप बॉर्डर को दबाते हो तो जहाँ पर हल्का सा डिप्रेशन मिलता है वहाँ पर असली पॉइंट पाया जाता है। अगर आप हड्डी के को टटोलना चालू करो, यहाँ पर आपको कोने में हल्का सा खड्डा या डिप्रेशन महसूस होगा। तो ये सारे डॉक्टर बोल के पॉइंट की लोकेशन है, जैसे कि हम इस इमेज में देखते हैं। ये हमारा लिम्फ मेरिडियन, डॉक्टर बोल के द्वारा किया गया, गया लिम्फ मेरिडियन है, जिसे शॉर्टकट में एल वाई से प्रदर्शित किया जाता है। लिम्फ मेरिडियन ये हड्डी के कोने कोने से होकर निकलता है, हड्डी के बॉर्डर बॉर्डर से होकर पास होता है। और अगर आप देखेंगे तो आप पाएँगे कि हड्डी के बॉर्डर पर ये बिंदु स्थित हैं, जैसे कि आप इस हड्डी के एक ऊपरी भाग में स्थित है, एक निचले भाग में स्थित। अगर आप ये नीचे वाली हड्डी देखेंगे, इसमें भी आप देख सकते हैं एक ऊपर एक नीचे एक बीच में। तो डॉक्टर बोल के जितने भी बिंदु हैं हड्डियों के बॉर्डर पर स्थित हैं। इस मेरिडियन को लिम्फ मेरिडियन कहा जाता है और लिम्फ मेरिडियन का एक बहुत बड़ा काम है हमारे शरीर के कचरे को साफ करना। आपके कान में इंफेक्शन हो गया तो आप कान का लिम्फ पॉइंट लगा दो तो कान साफ हो जाएगा। अगर आपको दांतों में दर्द है तो दांत का लिम्फ पॉइंट लगा दो। यानी किसी भी तरह किसी भी लिम्फ मेरिडियन के पॉइंट्स, हमारे शरीर में पूरा लिम्फेटिक का जाल बिछा हुआ है। और लिम्फेटिक जैसे हमारे शरीर में ब्लड वेसल्स का जाल है, हमारे शरीर में खूब सारी आर्टरीज हैं जो खून शुद्ध ब्लड को ले जाती हैं, खूब सारी वेन्स हैं जो अशुद्ध ब्लड को लाती हैं। उसके अलावा एक दूसरा जाल भी है जिसे हम कहते हैं लिम्फेटिक वेसल का जाल। लिम्फेटिक वेसल का काम है कचरे को बाहर फेंकना, कचरे को हटाना। तो हमारे दांतों से भी कचरा लिम्फ वेसल लेके जाती है, कानों से, आँखों से, टॉन्सिल से, हमारे शरीर के एक एक भाग से, हार्ट से, लंग से। तो किसी भी पार्ट में कोई भी इंफेक्शन हो जाए, आप उसके लिम्फ वेसल को एक्टिवेट कर देना, उस भाग का कचरा निकल जाएगा, वो मेरिडियन खाली और हल्का हो जाएगा। जैसे किसी को यूरिनरी ब्लैडर में इंफेक्शन है तो वहाँ का लिम्फ पॉइंट आप एक्टिवेट कर दीजिए, स्टिमुलेट कर दीजिए, तो वो यूरिनरी ब्लैडर का फालतू का ह्यूमिडिटी और इंफेक्शन निकाल देगा। तो लिम्फ मेरिडियन का एक ही काम होता है कि शरीर के कचरे की सफाई।
और तो ये बाहर बाहर तो हमारा लिम्फ मेरिडियन होगा और ये अंदर की तरफ है लंग मेरिडियन, अंदर की तरफ लंग है। ये टीसीएम में थोड़ा सा अलग हिसाब किताब है, लेकिन डॉक्टर बोल ने जैसे लिम्फ मेरिडियन दिया तो उन्होंने वहां से लंग मेरिडियन को हटा के अंदर डाल दिया। तो इस तरह से हमने पाया <coughs> कि लिम्फ मेरिडियन बाहर की ओर है और लंग मेरिडियन अंदर की ओर है। अब आपको लंग की बीमारियों को ठीक करना है तो आपको अंदर वाले भाग में जाना होगा। तो ये हमारा लंग मेरिडियन है। अब आप देख सकते हैं कि लंग मेरिडियन को भी कहाँ बताया गया है, हड्डी हड्डी के कोने से होता हुआ लंग मेरिडियन सरकता हुआ जाता है। लंग मेरिडियन के विकारों को दूर करने के लिए आपको इस इन पॉइंट को स्टिमुलेट करना होगा। हमारा लंग मेरिडियन तो टीसीएम में भी दिया है। टीसीएम में हम जानते हैं कि लंग 11 है, लंग 10, ऐसे भिन्न भिन्न प्रकार के पॉइंट दिए गए हैं। लेकिन डॉक्टर बोल ने इसके बीच में और भी पॉइंट्स बना दिए बना दिए मतलब डॉक्टर बोल ने खूब रिसर्च की और रिसर्च के द्वारा उन्होंने बीच में बहुत सारे पॉइंट्स पाए। तो उन्होंने टीसीएम के साथ छेड़खानी नहीं की, उन्होंने उनको बीच का नाम दे दिया, जैसे ये lung ten B, lung ten B, इसका नाम भी उन्होंने ऐसे ही कुछ दे दिया, लंग टेन सी। ठीक है, लंग टेन अपनी जगह होगा, लेकिन बीच में जो पॉइंट मिले उनको ए बी सी और कुछ अलग अलग नाम उन्होंने दे दिए। तो इन सभी बिंदुओं का क्या महत्व है, कैसे काम करते हैं, इसकी चर्चा आगे की जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि कैसे ये हमारा लंग मेरिडियन आगे की तरफ जा रहा है घूमता हुआ। तो हमारी अंगूठे में दो मेरिडियन मिले, बाहर की ओर लिम्फ मेरिडियन मिला और अंदर की ओर मिला लंग मेरिडियन। तो चलिए थंब की बात होगी, अब हम बात करते हैं इंडेक्स फिंगर की। इंडेक्स फिंगर में तो हम जानते ही हैं कि हमारा लार्ज इंटेस्टाइन मेरिडियन पाया जाता है, तो उसी हिसाब से ये हमारा एल आई वन, ये हमारा एल आई टू, ये हमारा एल आई थ्री, इस तरह से हमारे लार्ज इंटेस्टाइन के सारे पॉइंट्स हैं, एल आई फोर, इस तरह के सारे बिंदु हैं। तो अब डॉक्टर बोल ने इनके बीच में जो बिंदु पाए, डॉक्टर बोल ने इनके बीच में जो बिंदु पाए उनको उन्होंने <clears throat> कुछ नाम दे डाला। अब उन्हें एक बिंदु और मिल गया तो इन्होंने इसका नाम दे दिया lung one A, lung one B, lung one C, ऐसे नाम देते चले गए। एक पॉइंट और मिला तो उन्होंने भी इसे lung one A, B, C, D ऐसे नाम दे दिए। तो कुल मिलाकर जो ट्रेडिशनल पॉइंट है वो अपनी जगह पर है, लेकिन बीच में पाए गए बिंदुओं को अलग नाम दे दिया गया।
इंडेक्स फिंगर में अंदर की ओर अगला मेरिडियन पाया जाता है, जिसे हम कहते हैं नर्व डिजनरेशन मेरिडियन या एनडी मेरिडियन। एनडी मेरिडियन की खोज ने नर्व की प्रॉब्लम में बहुत हेल्प की है, क्योंकि हम जानते हैं कि ब्रेन की कई बीमारियाँ होती हैं जिसमें व्यक्ति की को नर्व से संबंधित कितनी भिन्न भिन्न प्रकार की तकलीफें पाई जाती हैं। जैसे किसी के <clears throat> हाथों की नर्व में प्रॉब्लम, किसी के पैरों की नर्व में प्रॉब्लम, किसी को कहीं गर्म ठंडा महसूस नहीं होना, ये नर्व की प्रॉब्लम है। कहीं पर एकदम नर्व का सीवियर पेन होना, उस नर्व के सीवियर पेन को हम न्यूरल्जिया कहते हैं। आपने सुना होगा नाम। कई सारे न्यूरल्जिया का मतलब होता है नर्व का सीवियर पेन, जैसे कि साइटिका न्यूरल्जिया। साइटिका न्यूरल्जिया में साइटिका नर्व बहुत तेज दर्द करती है, जैसे कि ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया। तो चेहरे पर पाई जाने वाली नर्व का दर्द, जैसे कि ब्रेकियल न्यूरल्जिया। यानी कुल मिला के जब भी किसी नर्व में बहुत सीवियर पेन हो तो उसे न्यूरल्जिया कहते हैं। तो ट्राइजेमिनल, साइटिका, ब्रेकियल, इस तरह से बहुत सारी नर्व फैली है शरीर में। और किसी भी नर्व में जब बहुत ज्यादा तकलीफ हो जाए उसे न्यूरल्जिया कहते हैं। जब आपको गर्म ठंडे का एहसास ना हो वो भी नर्व की तकलीफ है। जब किसी को ब्रेन की कोई तकलीफ हो जाए वो भी नर्व की बीमारी है। ब्रेन के न्यूरॉन्स काम करना कम कर जाएं, <clears throat> एल्जाइमर्स नाम का रोग हो जाए, मेमोरी लॉस होने लगे, इन सब के लिए हम नर्व डिजनरेशन मेरिडियन का प्रयोग करते हैं, जो हमारे इंडेक्स फिंगर में अंदर की ओर पाया जाता है। तो हमने इंडेक्स फिंगर में दो मेरिडियन की बात की, हमने एक लार्ज इंडेक्शन मेरिडियन की बात की <clears throat> और दूसरा हमने नर्व डिजनरेशन मेरिडियन की बात की। अब हम बात करते हैं मिडिल फिंगर की। मिडिल फिंगर में ऑलरेडी हम जानते ही हैं ये हमारा पेरिकार्डियम मेरिडियन पाया जाता है, पेरिकार्डियम मेरिडियन। हालांकि Dr Voll ने इसको सर्कुलेशन मेरिडियन बोला और सर्कुलेशन मेरिडियन बोलकर इन्होंने इसको सी आई नाम दे दिया, सी आई। <clears throat> अब चाहे सी आई लिखा हो चाहे पेरिकार्डियम लिखा हो, बात एक ही है। तो हमारा पेरिकार्डियम मेरिडियन का रास्ता ये अंदर वाला है, थंब साइड वाला है, जिसे हम रेडियल साइड कहते हैं। ये हमारे पेरिकार्डियम मेरिडियन का रास्ता है। तो पेरिकार्डियम मेरिडियन के वही बिंदु हैं जो हमारे टीसीएम है, जैसे कि ये हमारा पेरिकार्डियम नाइन है। लेकिन बीच में जो बिंदु मिले फिर Dr Voll ने उन्हीं को उसी तरह से नाम दे दिया, किसी का नाम ए, किसी का नाम बी, किसी का नाम सी, ऐसे नाम दे दिए। अब तो पेरिकार्डियम मेरिडियन के बाद अब हम अगला मेरिडियन मिडिल फिंगर में देखते हैं, क्योंकि मिडिल फिंगर में इस तरफ कोई मेरिडियन नहीं होता as per the TCM. TCM के अनुसार इधर कोई मेरिडियन नहीं है।
तो as per the Dr Boll middle finger का हमारे ब्रेन से बहुत गहरा संबंध है, क्योंकि मिडिल फिंगर में पेरिकार्डियम मेरिडियन होता है। मिडिल फिंगर में पेरिकार्डियम को हम ब्रेन भी कहते हैं। और ब्रेन का एक दूसरा काम है एलर्जीज, एलर्जिक रिएक्शंस पैदा करना। तो इन्होंने कहा कि इसी फिंगर में अंदर की ओर जो मेरिडियन होगा उसका नाम है एलर्जी मेरिडियन, एलर्जी मेरिडियन। तो इन्होंने जो अगला मेरिडियन दिया उसका नाम है एलर्जी मेरिडियन। एलर्जी मेरिडियन और एडी इतना गजब का मेरिडियन है, हम संपूर्ण शरीर में होने वाली कोई भी प्रॉब्लम को के लिए एलर्जी मेरिडियन का जरूर प्रयोग करते हैं। किसी को अपर पार्ट में प्रॉब्लम है तो ऊपर के एलर्जी मेरिडियन का प्रयोग किया जाता है, किसी को लोअर पार्ट में प्रॉब्लम है तो नीचे के एलर्जी मेरिडियन का प्रयोग किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी को डायबिटीज है तो डायबिटीज के लिए डॉक्टर बोल ने केवल चार पॉइंट्स दिए हैं, जिसमें से एक एलर्जी मेरिडियन का भी पॉइंट लिया है, यानी वो एलर्जी मेरिडियन का पॉइंट जो इस पूरे लोअर पार्ट को ठीक करे। अब ऐसा नहीं कि केवल डायबिटीज, इस पार्ट में होने वाली किसी भी तरह की तकलीफ को ठीक करने वाला वो बिंदु एलर्जी मेरिडियन का डॉक्टर बुल ने लिया है। तो एलर्जी मेरिडियन केवल एलर्जी को ठीक नहीं करता, इसके अलावा भी बहुत सारी चीजों को ठीक करता है। एलर्जी का मतलब हम जानते हैं, किसी को डस्ट से एलर्जी है, किसी को पॉलन ग्रेन से एलर्जी है, किसी को खाने से एलर्जी है, किसी को गेहूं से एलर्जी होती है तो कहते हैं बीट मत खाओ, बीट में ग्लूटेन होता है। किसी को दूध से एलर्जी होती है तो वही लैक्टोज नहीं पच रहा है, लैक्टोज इंटॉलरेंस है। जैसे रूमेटॉइड आर्थराइटिस के पेशेंट को बड़ी अच्छी एलर्जी होती है, जरा सा भी दूध और गेहूं खाएं तो जॉइंट पेन बढ़ जाता है। तो उस समय हम एलर्जी मेरिडियन का प्रयोग करते हैं। डायबिटीज में तो बिना एलर्जी मेरिडियन के हम डायबिटीज को ठीक नहीं कर सकते, हमें एलर्जी मेरिडियन का एक पॉइंट लेना होगा। तो मिडिल फिंगर में हमने दो मेरिडियन समझे, अंदर की ओर पाए जाने वाले मेरिडियन को हमने कहा पेरिकार्डियम मेरिडियन और बाहर की तरफ पाए जाने वाले मेरिडियन को हमने कहा एलर्जी मेरिडियन। अब हम बात करते हैं रिंग फिंगर की। अगर हम रिंग फिंगर की बात करें, रिंग फिंगर में हम एक मेरिडियन तो पहले से जानते हैं जिसका नाम है ट्रिपल वार्मर मेरिडियन। आप देख सकते हैं इस मेरिडियन से तो हम परिचित हैं, ट्रिपल वार्म मेरिडियन। लेकिन अगर हम अंदर की बात करें, अंदर कोई पॉइंट नहीं है और इस मेरिडियन को कहा गया है, इस मेरिडियन को डॉक्टर बोल ने नाम दिया organ degeneration meridian. Doctor Boll के अनुसार रिंग फिंगर का संबंध हमारी वाइटेलिटी से, यूथफुलनेस से है। हमारे, हम जब हमारे यहाँ जब शादियां होती हैं तो रिंग फिंगर में अंगूठी पहनाई जाने का विधान है, क्योंकि रिंग फिंगर यानी वो उंगली जो आपकी यूथफुलनेस को मेंटेन रखे, जो आपकी रिप्रोडक्टिव कैपेबिलिटी को मेंटेन रखे, उसे वो रिंग फिंगर होती है। रिंग फिंगर में जब आप कुछ ट्रीटमेंट देते हैं तो आप ऑर्गन्स की उम्र बढ़ा सकते हैं, आप डिजनरेशन को रोक सकते हैं। हमने आपको बताया था कि घर में सफाई होती है रोज, और हमारे घर में सफ़ाई होती है रोज, लेकिन दिवाली पर एक विशेष प्रकार की सफ़ाई होती है, यानी पूरे घर को ढंग से साफ़ किया जाता है कोने कोने का कचरा निकाल के फेंका जाता है। ठीक उसी प्रकार से <clears throat> हमारे शरीर में डेली सफ़ाई होती है लिम्फ मेरिडियन से, लिम्फ वेसल से। लेकिन अब आपको डीपर लेवल की क्लींजिंग करना है तो वो डीपर यानी ऑर्गन डिजनरेशन मेरिडियन से होगी। Organ degeneration meridian deeper level के टॉक्सिन्स को निकालकर बाहर फेंक देता है। तो इससे आप <clears throat> के सारे ऑर्गन हेल्दी हो जाएँगे। तो हमें जब भी पर्टिकुलर किसी भी पॉइंट को ट्रीट करना हो, हम, हमारे जो भी पॉइंट है उसको हम इलेक्ट्रिक डिवाइस से स्टिमुलेट कर सकते हैं। जैसे कि मुझे किसी एक पॉइंट को ट्रीट कर, सिर्फ़ हम एक डिवाइस लगाकर ट्रीट कर सकते हैं, निडल की ज़रूरत नहीं, या हम मैग्नेट या सीट्स लगा के ट्रीट कर सकते हैं। तो ये जो डिवाइस है इसके माध्यम से, या फिर हम निडल्स या सीट्स के माध्यम से हम पॉइंट को जब एक्टिवेट करते हैं तो डीपर लेवल की क्लींजिंग होती है। तो हमारी इस रिंग फिंगर, ये बाहर की तरफ़ का मेरिडियन, तो ट्रिपल मेरिडियन जिसे हम ऑलरेडी जानते हैं, लेकिन अंदर की तरफ़ का मेरिडियन ये Dr Voll के द्वारा दिया गया, इसे ऑर्गन डिजनरेशन मेरिडियन कहते हैं। और ऑर्गन डिजनरेशन मेरिडियन के माध्यम से आप ऑर्गन की उम्र को <clears throat> बढ़ा सकते हैं, आप रीजनरेशन को वापस एक्टिवेट कर सकते हैं। तो हमने समझा, बाकी अब बची हमारी, तो हमने ये इस फिंगर की बात की, वन मिनट। तो हमारी रिंग फिंगर की बात हो गई, हमने बाहर की तरफ़ की मेरिडियन को बोला, इसको तो हम ऑलरेडी जानते हैं, इसको हम ऑलरेडी पहचानते हैं। ये बाहर की तरफ़ का मेरिडियन ट्रिपल वॉल मेरिडियन होता है। फिर हम स्मॉल फिंगर में आ गए, स्मॉल फिंगर में अंदर की तरफ़ का मेरिडियन हमारा हार्ट मेरिडियन है, इसे हम हार्ट मेरिडियन कहते हैं। और बाहर की तरफ़ का जो मेरिडियन है, स्मॉल इंटेस्टाइन मेरिडियन, ये बिल्कुल उसी तरह से जैसे हम ट्रेडिशनल चाइनीज़ मेडिसिन में बात करते हैं। ये बात अलग है कि हार्ट मेरिडियन में भी Dr Voll ने कुछ और पॉइंट दे डाले, स्मॉल इंटेस्टाइन मेरिडियन में भी Dr Voll ने और कुछ पॉइंट दे डाले, लेकिन मेरिडियन और उनका रास्ता वही है, उसमें कोई ज्यादा हेर फेर नहीं। <clears throat> तो हमने समझा कि दो मेरिडियन हमारे अंगूठे में, बाहर लिम्फ अंदर लंग, दो मेरिडियन हमारे इंडेक्स फिंगर में, बाहर लार्ज इंटेस्टाइन अंदर नर्व डिजनरेशन, <coughs> दो मेरिडियन हमारे मिडिल फिंगर में, अंदर पेरिकार्डियम और बाहर की तरफ़ एलर्जी।
दो मेरिडियन हमारी रिंग फिंगर में, अंदर की तरफ हमारा ऑर्गन डिजनरेशन मेरिडियन और बाहर की तरफ ट्रिपल वार्मर। और लास्ट हमारी स्मॉल फिंगर में हमारे वही अंदर की तरफ हार्ट और बाहर की तरफ स्मॉल इंटेस्टाइन। तो चलिए एक बार मैं आपसे पूछ लूं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। सभी लोग तैयार रहिए, मैं पूछूंगा, उसका जवाब आपको चैट बॉक्स में देना है। मिडिल फिंगर में पाए जाने वाले दोनों मेरिडियन के नाम लिखिए क्विकली। एक्सीलेंट, बहुत अच्छा। तो मिडिल फिंगर में हमारा होता है पेरिकार्डियम, हम जानते हैं, लेकिन दूसरा है हमारा एलर्जी डिजनरेशन मेरिडियन, जिसके माध्यम से हम डायबिटीज का भी इलाज करेंगे और जिसके माध्यम से हम शरीर में होने वाली भिन्न भिन्न प्रकार की एलर्जीज का भी इलाज करेंगे। बताइए कि लिम्फ मेरिडियन कौन सी उंगली में पाया जाता है? लिम्फ मेरिडियन कौन सी उंगली में पाया जाता है? तो सही आंसर है थंब। वेरी गुड, वंडरफुल। प्रश्न अगला, उस उंगली का नाम बताइए जिसमें ऑर्गन डिजनरेशन पॉइंट पाया जाता है, ऑर्गन डिजनरेशन मेरिडियन पाया जाता है, उस उंगली का नाम बताइए। अगर कि हाँ, एक्सीलेंट। कौन सी उंगली में हमारा नर्व डिजनरेशन मेरिडियन पाया जाता है? नर्व डिजनरेशन, तो नर्व डिजनरेशन मेरिडियन हमारी इंडेक्स फिंगर में पाया जाता है। एक्सीलेंट। चलिए, हमारी उंगलियों में पाए जाने वाले उस मेरिडियन का नाम बताइए जिसकी पोजीशन को Dr Voll ने चेंज कर दिया, मतलब वो रास्ते ही चेंज कर दिया Dr Voll ने। वो कौन सा मेरिडियन है जिसको Dr Voll ने चेंज कर दिया? वो है लंग मेरिडियन। वंडरफुल, एक्सीलेंट। तो चलिए अब हम बात करते हैं, हम जब डायबिटीज की बात करेंगे, हम जब कोलेस्ट्रॉल की बात करेंगे, तो आप देखेंगे कि आप बोलोगे कोलेस्ट्रॉल के लिए भी हम इन्हीं में से कुछ ना कुछ पॉइंट चूज करेंगे, डायबिटीज के लिए भी हम इन्हीं में से कुछ ना कुछ पॉइंट चूज करेंगे। हमने हाथों की बात कर ली, चलिए क्विकली अब पैरों की बात कर लेते हैं। जिस तरह से हाथों में मेरिडियन है, ठीक उसी प्रकार से हमारे पैरों में भी है। हर उंगली में दो।
तो अब हम आते हैं पैरों में। तो पैरों में जो सबसे पहला मेरिडियन है, सबसे महत्वपूर्ण मेरिडियन है, जिसे हम पैंक्रियाज मेरिडियन कहते हैं। पैंक्रियाज मेरिडियन यानी स्प्लीन और पैंक्रियाज दोनों एक ही हैं। स्प्लीन और पैंक्रियाज दोनों एक हैं, लेकिन स्प्लीन मेरिडियन कहा जाता है लेफ्ट साइड में और पैंक्रियाज मेरिडियन कहा जाता है राइट साइड में। रास्ता वही, मेरिडियन वही। ट्रेडिशनल एक्यूपंक्चर में तो हम दोनों ओर से स्प्लीन ही बोल देते हैं, लेकिन जब Dr Voll की बात करते हैं, अगर आप पैंक्रियाज को ठीक करना चाहते हैं, आपको राइट साइड में इलाज करना होगा। और पैंक्रियाज का बहुत ही विशेष मतलब है Dr Voll के अनुसार। Dr Voll ने कहा है कि वैसे तो हम जानते हैं कि जो पैंक्रियाज होता है, पैंक्रियाज के दो पार्ट होते हैं। पैंक्रियाज का एक पार्ट होता है जिसे हम कहते हैं exocrine part of the pancreas, और पैंक्रियाज का दूसरा पार्ट होता है जिसे हम कहते हैं endocrine part of the pancreas. हम सभी जानते हैं कि पैंक्रियाज का काम है शुगर को नियंत्रित करना, शुगर को कंट्रोल करना, तो वो एंडोक्राइन पार्ट की मदद से करता है, क्योंकि ये इंसुलिन को सीक्रेट करता है और जिसका काम है शुगर को मेंटेन करना। तो हम सभी जानते हैं कि पैंक्रियाज का क्या काम है, शुगर को कंट्रोल करना, लेकिन ये तो काम उसके एंडोक्राइन पार्ट का है। अगर हम पैंक्रियाज के एक्सोक्राइन पार्ट की बात करें तो एक्सोक्राइन पार्ट से का मतलब है वो पार्ट जो एंजाइम सीक्रेट करता है, जो एंजाइम सीक्रेट करता है, और एंजाइम का काम है खाने को पचाना। तो तीन प्रकार के एंजाइम सीक्रेट होते हैं जिसे हम कहते हैं एल ए टी। एल का मतलब है लाइपेज, ए का मतलब है एमाइलेज और टी का मतलब है ट्रिप्सिन। तीन प्रकार के एंजाइम सीक्रेट होते हैं। लाइपेज का काम है फैट को पचाना, एमाइलेज का काम है कार्बोहाइड्रेट यानी ग्लूकोज आदि को पचाना, और ट्रिप्सिन का काम है प्रोटीन को पचाना। तो आप समझ गए होंगे कि पैंक्रियाज का कितना बड़ा काम है। यानी एक ऐसा ग्लैंड जो फैट को भी पचा रहा है, कार्बोहाइड्रेट को भी पचा रहा है, प्रोटीन को भी पचा रहा है। अब अगर शरीर में फैट गड़बड़ हुआ, फैट मेटाबॉलिज्म को ठीक करना होगा तो आप पैंक्रियाज मेरिडियन को ठीक करोगे। जैसे कि, जैसे आपको कोलेस्ट्रॉल का इलाज करना है तो कोलेस्ट्रॉल क्या फैट है, तो आप पैंक्रियाज का इलाज करोगे। इसी प्रकार से अगर आपको प्रोटीन मेटाबॉलिज्म को ठीक करना है, अगर किसी के यूरिन में प्रोटीन जा रहा है, यूरिन में प्रोटीन जाता है, यूरिन में एल्बुमिन जाता है, एल्बुमिन एक प्रकार का प्रोटीन है, और जब ज्यादा प्रोटीन जाता है तो किडनी की बीमारी हो जाती है जिसे हम नेफ्रोटिक सिंड्रोम कहते हैं, और फिर उसके बड़े-बड़े इलाज कराने होते हैं, नेफ्रोटिक सिंड्रोम।
तो अगर ये प्रोटीन की बीमारी है, प्रोटीन मेटाबॉलिज्म गड़बड़ हो गई, पेशाब में प्रोटीन आ रहा है, तो आपको पैंक्रियाज मेरिडियन पर इलाज करना होगा। ठीक इसी प्रकार से अगर कार्बोहाइड्रेट गड़बड़ हो गया यानी शुगर अप एंड डाउन हो गया तो भी पैंक्रियाज मेरिडियन पर ही काम करना होगा। तो इस तरह से अब चाहे केवल शुगर की बात नहीं है, अब चाहे शुगर में गड़बड़ है, प्रोटीन में गड़बड़ है, फैट में गड़बड़ है, तीनों के लिए इलाज पैंक्रियाज मेरिडियन पर ही होगा। और पैंक्रियाज मेरिडियन पाया जाता है राइट साइड में। अगर आपने लेफ्ट साइड में ट्रीट कर दिया तो लेफ्ट साइड में वो स्प्लीन मेरिडियन होगा जिस जो इन सब चीजों को नियंत्रित नहीं करेगा। अगर आपको पैंक्रियाज मेरिडियन ट्रीट किया तभी आप फैट मेटाबॉलिज्म को यानी कोलेस्ट्रॉल को ठीक कर पाएंगे, प्रोटीन मेटाबॉलिज्म यानी एल्बुमिन प्रोटीन के कम ज्यादा यूरिन में प्रोटीन आने को ठीक कर पाएंगे, और आप कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म को ठीक कर पाएंगे। और अगर स्प्लीन मेरिडियन की बात करें, स्प्लीन मेरिडियन ब्लड की केमिस्ट्री को ठीक करता है। ब्लड बना है दो चीजों से, किस चीज से बना है? ब्लड बना है प्लाज्मा, प्लाज्मा मतलब पानी, और दूसरा सेल्स, सेल का मतलब है डब्ल्यूबीसी, सेल का मतलब है आरबीसी, सेल का मतलब है प्लेटलेट, ये सेल्स है। तो इस प्रकार से हमारा अगर हम बात करते हैं ब्लड सेल्स की, तो इस तरह से ब्लड सेल्स की अगर हम बात करते हैं तो ब्लड सेल्स का मतलब है आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट, राइट? आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट। डब्ल्यूबीसी क्या है? डब्ल्यूबीसी है हमारे पुलिसमैन ऑफ ब्लड। अब गड़बड़ होगी, कोई इंफेक्शन आ गया, पुलिस का काम क्या है? पुलिस का काम है इधर उधर घूमना, सर्वे करना, और हमारे शरीर, हमारे शहर में कोई भी आतंकवादी गतिविधि होती है तो उसको कंट्रोल करना। वो इसी तरह से डब्ल्यूबीसी पूरे ब्लड में लगातार घूमते रहते हैं, देखते रहते हैं कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं है, कोई बैक्टीरिया घुस तो नहीं रहा, वायरस अटैक तो नहीं कर रहा है। आपने खाना खाया, अनजाने में आपने खा, आपके खाने में कुछ वायरस चले गए, तो ब्लड में घुसने की कोशिश करेंगे, उधर डब्ल्यूबीसी ब्लड में है तो डब्ल्यूबीसी अलर्ट हो जाएगा। डब्ल्यूबीसी कई प्रकार की होती है, जैसे पुलिस डिपार्टमेंट में हम जानते हैं कि हवलदार है, सब इंस्पेक्टर है, पुलिस इंस्पेक्टर है, अलग अलग पोस्ट के लोग होते हैं। ठीक उसी प्रकार से डब्ल्यूबीसी भी अलग अलग प्रकार के होते हैं। कोई डब्ल्यूबीसी इन्फॉर्मर होते हैं जो इन्फॉर्म कर देते हैं, अरे कोई घुसा है। कोई डब्ल्यूबीसी लड़ते हैं, और कोई डब्ल्यूबीसी तो ऐसे होते हैं रा, राक्षस की तरह पूरे बैक्टीरिया वायरस को खा जाते हैं। तो डब्ल्यूबीसी अलग अलग प्रकार के होते हैं, पूरे चौबीस घंटे हमारे ब्लड में घूमते रहते हैं। तो डब्ल्यूबीसी की संख्या कम या ज्यादा हो जाए जब इन्फेक्शन हमारे शरीर में प्रवेश करता है तो डब्ल्यूबीसी की संख्या कम या ज़्यादा हो जाती है तो हम उसका इलाज आरबीसी के माध्यम से करेंगे। तो इस प्रकार से अगर आपको हमारे शरीर की रोग प्रतिकारक शक्ति को बढ़ाना है डब्ल्यूबीसी के माध्यम से तो आपको स्प्लीन पर इलाज करना होगा। स्प्लीन का काम है ब्लड से, ब्लड को कंट्रोल करना। अब किसी का हीमोग्लोबिन कम हो गया तो आरबीसी कम हो गया, हीमोग्लोबिन कम हो गया तो भी स्प्लीन का इलाज करना होगा। और हम जानते हैं कि जब डेंगू नाम की बीमारी होती है तो प्लेटलेट का काउंट घटता चला जाता है। कई लोगों की तो जान जाते जाते बचती है। अभी एक पेशेंट का प्लेटलेट काउंट दस हज़ार हो गया। नॉर्मल वैल्यू है डेढ़ लाख से ऊपर, डेढ़ लाख से ऊपर, चार लाख तक ठीक है, उसका काउंट हो गया दस हज़ार। प्लेटलेट का काम है खून को गाढ़ा करना। तो खून जब प्लेटलेट नहीं होंगे तो खून इतना पतला हो जाएगा, एक आपने सुई भी चुबा दी तो उसको रोकना मुश्किल हो जाएगा, खून बहता रहेगा, अंदर से ब्लीडिंग हो जाएगी, क्योंकि प्लेटलेट का काम है खून को गाढ़ा करना। गाढ़ी चीज़ थोड़ा धीरे धीरे बहती है। अब आपने पूरा तो गाढ़ापन निकाल दिया उसका, जैसे पानी डालोगे ज़मीन पर तो तुरंत बह जाएगा, लेकिन शहद इतनी जल्दी नहीं बहेगा क्योंकि शहद में बहुत सारे पार्टिकल्स हैं। ठीक उसी प्रकार से जब ब्लड में खूब सारे प्लेटलेट होते हैं तो आराम से बहता है। प्लेटलेट निकाल दिए तो पानी की तरह हो गया, कहीं भी जरा सी ब्लीडिंग चालू हुई, रोक के नहीं रोकेगी तो दस हज़ार काउंट हो जाते हैं डेंगू में, दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार। तो कौन ठीक करेगा इसे? स्प्लीन मेरिडियन ठीक करेगा। तो आरबीसी की गड़बड़, डब्ल्यूबीसी की गड़बड़, प्लेटलेट की गड़बड़, ब्लड की केमिस्ट्री में होने वाली कोई भी गड़बड़ को कौन ठीक करेगा? स्प्लीन मेरिडियन ठीक करेगा। तो हमने समझा एक तरफ़ पैंक्रियाज, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट। तो बताइए कोलेस्ट्रॉल मेटाबॉलिज्म को कहां ठीक करेंगे, पैंक्रियाज या स्प्लीन? बताइए आंसर। कोलेस्ट्रॉल मेटाबॉलिज्म को कौन ठीक करेगा? कोलेस्ट्रॉल के पेशेंट भरे पड़े हैं। जैसे ही पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है, डॉक्टर एक गोली देते हैं जिसका नाम है स्टेटिन। स्टेटिन सुना होगा आपने। इतनी खतरनाक गोली है कि कोई व्यक्ति पांच साल खा ले तो वो परमानेंट पेशेंट बन जाता है पचासों बीमारियों का। बताइए अगर किसी के यूरिन में प्रोटीन जा रहा है तो इलाज कहां करेंगे, पैंक्रियाज पर या स्प्लीन पर? पैंक्रियाज पर करेंगे। किसी के डब्ल्यूबीसी काउंट बहुत बढ़ गए, डब्ल्यूबीसी का नॉर्मल काउंट होता है चार हजार से ग्यारह हजार। कोई इंफेक्शन हुआ, डब्ल्यूबीसी का काउंट हो गया बीस हजार, तो कहां इलाज करोगे, पैंक्रियाज पर या स्प्लीन पर? स्प्लीन पर करोगे। वंडरफुल। किसी का हीमोग्लोबिन कम हो गया, हीमोग्लोबिन घट गया, सात हो गया, आठ हो गया, साढ़े सात हो गया, कहां इलाज करोगे? स्प्लीन पर। एक्सीलेंट। तो ब्लड की केमिस्ट्री का ट्रीटमेंट करना है तो कहां करेंगे? स्प्लीन पर करेंगे। और डेंगू जैसी कई खतरनाक बीमारियाँ, डेंगू से कोई खतरा नहीं है हमको, खतरा होता है प्लेटलेट काउंट से। डेंगू क्या कर लेगा, डेंगू हो गया, फीवर हो गया, 102 गया, 103 गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई खतरा नहीं है। खतरा क्या है कि उसमें प्लेटलेट काउंट इतना गिर जाता है ना, वो खतरा है। अगर आपने प्लेटलेट काउंट को इंप्रूव कर दिया तो बस कुछ नहीं होगा, डेंगू आएगा चला जाएगा। तो इस तरह से हमने देखा कि हमारे लेफ्ट पैर में जब हम पॉइंट लगाएँगे तो स्प्लीन मेरिडियन पर काम होगा, और जब राइट पैर में पॉइंट लगाएँगे तो पैंक्रियाज मेरिडियन पर काम होगा। और सिर्फ चार पॉइंट की मदद से हम डायबिटीज को ठीक करेंगे, चार पॉइंट की मदद से, वो हम सीखेंगे। तो हमने देखा कि हमारे स्प्लीन मेरिडियन जो राइट साइड में है उसे हमने पैंक्रियाज मेरिडियन कहा, और जो लेफ्ट साइड में है उसे हमने कहा स्प्लीन मेरिडियन। चलिए अब आगे की बात करते हैं। तो पैंक्रियाज मेरिडियन के बाद अगर हम पैरों के अंदर जाते हैं, इस मेरिडियन को हम जानते ही हैं, ये तो हमारा लिवर मेरिडियन है। इसकी बात और की जाएगी आगे चलकर। लिवर मेरिडियन एक बहुत ही गजब का मेरिडियन है जिसके माध्यम से हम बहुत बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। चलिए हमने दो मेरिडियन समझ लिए हमारे इंडेक्स टो में। अब हम जाएँगे मिडिल टो में। मिडिल टो में बाहर की तरफ दो स्टमक मेरिडियन होता है, हम जानते हैं, हम जानते हैं कि बाहर की तरफ पाए जाने वाला मेरिडियन, इसका नाम है स्टमक मेरिडियन। लेकिन अंदर की तरफ पाए जाने वाले मेरिडियन को एक कहा जाता है जेडी मेरिडियन या ज्वाइंट डिजनरेशन मेरिडियन। इसकी खोज ने तो कमाल कर दिया जी। हमारे पूरा शरीर जॉइंट से बना है, बिना जॉइंट के आप शरीर बना ही नहीं सकते। इतने जॉइंट है हमारे शरीर, चाहे घुटने का जॉइंट हो, नी जॉइंट हो, चाहे हिप जॉइंट हो, चाहे एंकल जॉइंट की बात करो, चाहे शोल्डर जॉइंट की बात करो, चाहे आप एल्बो जॉइंट की बात करो, चाहे रिस्ट जॉइंट की बात करो, चाहे आप रीढ़ की हड्डी की बात करो, एक ऊपर की हड्डी एक नीचे की हड्डी, बीच में है जॉइंट। तो पूरी स्पाइन, ये सब जॉइंट्स हैं। तो चाहे अब आपको स्पाइन का ट्रीटमेंट करना हो, आप जॉइंट मेरिडियन पर करेंगे, किसी भी जॉइंट का ट्रीटमेंट करना हो आप जॉइंट मेरिडियन पर करेंगे और ट्रीटमेंट बड़ा ही प्रभावकारी होगा। तो जॉइंट डिजनरेशन मेरिडियन की खोज से सारी संधियों के दर्द में बहुत ही शानदार फायदा मिलना चालू हो चुका है। तो इस तो ये हमारा अंदर की तरफ है जॉइंट डिजनरेशन मेरिडियन और बाहर की तरफ है स्टमक मेरिडियन। तो हमने दो मेरिडियन समझ लिए हमारे इंडेक्स टो में। अब हम जाते हैं मिडिल टो में। मिडिल टो बहुत ही शानदार है मिडिल टो, और मुख्य रूप से मिडिल टो का संबंध बहुत अलग-अलग और बड़ी-बड़ी बीमारियों से है। तो जब किसी महिला को फाइब्रॉइड होता है, जब किसी महिला को यूट्रस में फाइब्रॉइड हो, या फिर ब्रेस्ट में लंप हो, या किसी भी तरह की गांठ हो, सिस्ट हो, और आप फाइब्रॉइड मेरिडियन को टच करोगे तो बड़ा दर्द मिलेगा। मैंने कई पेशेंट्स के में ऐसा देखा है। हम जरा सी एक्यूप्रेशर प्रॉब भी क्या रखें, उसको बड़ा तेज दर्द मिलता है। हमारी मिडिल टो के ये अंदरूनी ओर ये मेरिडियन पाया जाता है, जिसे हम कहते हैं फाइब्रो डिजनरेशन मेरिडियन, जिसके माध्यम से आप गांठों को पिघला सकते हो, चाहे वो ब्रेस्ट में हो, यूट्रस में हो, ओवरी के लंब को आप इसे ठीक कर सकते हो। तो इसकी बात की जाएगी। अब इसी उंगली में अगर हम बाहर की तरफ जाएं, क्योंकि ये उंगली तो पूरी खाली है, तो डॉक्टर बोल ने दोनों तरफ पॉइंट ले लिए। इसी उंगली के दूसरी तरफ जाते हैं तो ये स्कार और स्किन रिजनरेशन मेरिडियन है। स्कार का मतलब समझिए क्या होता है। स्कार का मतलब होता है कहीं मान लो चोट लगी, जैसे मान लो कहीं चोट लगी और चोट लगने के बाद ठीक होती है तो बॉडी उसकी हीलिंग करती है, हीलिंग के लिए थोड़ी ग्रोथ होती है, तो ग्रोथ के कारण स्कार बन जाता है। जैसे अगर मान लो आपने देखा होगा कि जो लोग बॉक्सिंग बॉक्सिंग की प्रैक्टिस करते हैं, है ना, ऐसे करते हैं, तो उनके ये मोटे मोटे हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? जो लोग ज्यादा पैदल चलते हैं उनके पैर के पैर के तलवे ज्यादा मोटे हो जाते हैं, उनकी एक पर्टिकुलर पार्ट ज्यादा मोटे हो जाता है। हमने देखा कि कई डॉक्टर ज्यादा लिखते हैं तो उनकी ये उंगली का साइड है जहाँ पेन पकड़ते हैं मोटी हो जाती है। आप में से है किसी की कोई ऐसा है जो ज्यादा लिखता है उसका ये साइड या थिकनेस आ गई उंगली में? आजकल तो इतना लिखा नहीं जाता क्योंकि आजकल सब कुछ कंप्यूटराइज हो गया है। पहले हर चीज लिखी जाती थी, लोग कई बार तो बैठते थे जब तक एक पेन खत्म ना हो जाए उठते नहीं थे। हमने देखा अपने ऐसे कॉलेज में एक पेन खत्म करके कुर्सी छोड़ देते ऐसे लोग। उनके यहाँ पर या उंगली थक जाती है लेकिन ब्रेन नहीं थकता। ओके, इतना तो जब अब चलो ये बाहर हो जाए तो चले, अंदर हो जाए तो क्या करो? अंदर मान लो ये सकरी नली है, पेशाब की नली, और पेशाब की नली में मान लो कभी किसी को कभी पथरी हुई, एक पत्थर निकल गया, अंदर चोट घसीटा मारते हुए निकल गया, तो उसकी हीलिंग हुई, अब तो सिकुड़ गई वो, इसे कहते हैं यूरिथ्रल स्ट्रक्चर। बड़ी खतरनाक बीमारी है। खतरनाक इसलिए कि बस जाते रहो डॉक्टर के पास बार बार, डॉक्टर हर बार क्या करेगा, छीलेगा, जैसे हम प्याज छीलते हैं, आलू छीलते हैं, ऐसे वो स्किन की लेयर छीलेगा, स्क्रेपिंग करेगा। तो ट्रीटमेंट होगा स्क्रेपिंग ट्रीटमेंट। स्क्रेपिंग क्या किया, दिल्ली के बहुत बड़े आप नेफ्रोलॉजिस्ट के पास गए, उसने क्या कर दिया, छील दिया आलू जैसा, स्क्रेपिंग कर दिया। कितने दिन तक ठीक रहा? एक महीना। फिर से स्क्रेपिंग। पेशेंट इतना परेशान हो जाता है, भाई कितनी स्क्रेपिंग कराए, कोई इलाज ही नहीं है उसको।
तो इस तरह के इस यूरेथ्रल स्ट्रक्चर को और स्किन में होने वाली उन ग्रोथ को जो तकलीफें पैदा करती हैं। अब मान लो किसी को कोविड हुआ, अब कोविड के बाद कोविड तो ठीक हो गया, लंग में इंफेक्शन हुआ था वो ठीक हो गया, लेकिन अब जब एक्सरे करोगे ना तो वहाँ पर आपको थोड़े निशान मिलेंगे जिसे कहते हैं फाइब्रोसिस, निशान मिलते हैं। अभी हमारे एक पेशेंट है, उनको जाना था आउट ऑफ इंडिया, उनको बचपन में कभी या कभी ट्यूबरकुलोसिस हुई होगी, अब वो तो कब की ठीक हो गई, लेकिन उसके निशान अभी भी है लंग्स में। तो बाहर जा रहे हैं, एक्सरे वेक्सरे कंपनी करवा रही है तो प्रॉब्लम हो रही है, कंपनी परमिशन नहीं दे रही है कि आपके लंग में कुछ गड़बड़ है, जबकि वो तो दस साल पुराने स्कार है। तो स्कार का मतलब होता है कि निशान, जो चोट लगती है ठीक हो जाती है, फिर भी निशान रह जाते हैं। बचपन के कुछ निशान तो होंगे ना, गिरने पड़ने मारने के, कभी हम लड़े होंगे किसी से, भाइयों से, बहनों से, किसी ने, है ना, मेरे भी हैं, हम भी लड़ते थे छोटे में, तो खूब सारे स्कार हैं यहाँ पर, यहाँ पर, किसी के नाखून के स्कार हैं, किसी के मुक्के के स्कार, स्कार होते हैं वो ठीक नहीं। कभी घुटना छिल गया, खेलते खेलते फुटबॉल खेलते सब गिर गए, घुटना छिल गया तो वहाँ पर निशान बन गया, आज भी ये निशान हल्का पड़ गया, लेकिन उसे कहते हैं स्कार। तो ये कई बार तो चलो ठीक है नॉर्मल है, लेकिन कई बार बड़ी तकलीफ देते हैं। तो स्कार का ट्रीटमेंट हम करेंगे ये स्कार मेरिडियन से। तो ये Dr Voll के द्वारा दिया गया बहुत ही शानदार मेरिडियन है, ये एक्स्ट्रा मेरिडियन है इनके द्वारा दिया गया। तो इसके द्वारा हम स्किन को भी फेयर बना पाएँगे, स्कार का ट्रीटमेंट भी कर पाएँगे। तो ये इस स्किन डिजनरेशन मेरिडियन इसकी बात की जाएगी। तो हमने मिडिल फिंगर में दो समझे, मिडिल फिंगर में हमने एक समझा फाइब्रॉइड का और दूसरा समझा स्कार का। अब हम आते हैं रिंग फिंगर, रिंग टो पर। अगर हम रिंग टो की बात करें तो रिंग टो में बाहर की तरफ तो गॉल ब्लैडर मेरिडियन है जिसको हम जानते हैं। वो एक अलग बात है कि Dr Voll ने बीच बीच में अपने पॉइंट डाल दिए, जैसे यहाँ पर टिप पर है गॉल ब्लैडर 44 और यहाँ पर, <clears throat> यहाँ पर है गॉल ब्लैडर 43। Dr Voll ने बीच में ए बी सी डी करके डाल दिए, 43 ए, 43 बी, 43 सी ऐसे डाल दिए। बाकी मेरिडियन तो वही है। लेकिन अगर हम बात करें अंदर की ओर, अंदर की ओर खाली थी, तो Dr Voll ने इस यहाँ पर पाया कि फैटी डिजनरेशन मेरिडियन, यानी यहाँ के माध्यम से हम फैटी चीजों को ठीक कर सकते हैं, जैसे कि किसी का फैटी लिवर हो गया, किसी को फैटी पैंक्रियाज हो गया, या कहीं भी अनवांटेड फैटी चेंजेस हो रहे हैं, इसे हम फैटी डिजनरेशन मेरिडियन के माध्यम से ठीक कर सकते हैं, इसकी बात की जाएगी। यहाँ पर तो गॉल ब्लैडर मेरिडियन जिसे हम समझ चुके हैं। अब हम आते हैं स्मॉल टो पर।
स्मॉल टो में बाहर की तरफ़ जो मेरिडियन है, उससे हम परिचित हैं। इसका नाम है ब्लडर मेरिडियन। फिर वही बात डॉक्टर बोल ने बीच बीच में पॉइंट डाले हैं। लेकिन अंदर की तरफ़ जो डॉक्टर बोल ने मेरिडियन, अंदर की तरफ़ उन्होंने, जैसे किडनी का मेरिडियन तो पैर के तलवे से स्टार्ट होता है, लेकिन डॉक्टर बोल के अनुसार किडनी का मेरिडियन ये यहाँ से स्टार्ट होता है, स्मॉल टो से। तो देखिए डॉक्टर बोल ने जब अपनी मशीनों से चेक किया तो उन्होंने पाया कि किडनी मेरिडियन की एनर्जी स्मॉल टो के अंदर से स्टार्ट हो रही है और बाद में रास्ता वही है जो हमारे किडनी मेरिडियन का, यानी पैर के तलवे में ही है, लेकिन किडनी मेरिडियन स्टार्ट यहाँ से हो रहा है और यहाँ पर इन्होंने किडनी वन की पॉइंट नाम दिया। तो इस तरह से हमने देखा कि हर उंगली में दो दो मेरिडियन है। अगर हम पैर के बड़े अंगूठे की बात करें तो अंदर की तरफ़ पैंक्रियाज या स्प्लीन है और इधर हमारा लिवर है। फिर हम बात करें मिडिल टो की, अगर हम मिडिल टो की बात करते हैं तो यहाँ तो पैंक्रियाज या स्प्लीन हो गया और अंदर हो गया लिवर। फिर मिडिल टो की बात करते हैं, मिडिल टो में हमारा जॉइंट वाला हो गया, जॉइंट डिजनरेशन मेरिडियन एक तरफ़, और बाहर तो हमारा स्टमक है ही। मिडिल फिंगर पूरी खाली थी तो डॉक्टर बोल ने कहा कि अंदर की तरफ़ फाइब्रोइड डिजनरेशन मेरिडियन होता है और बाहर की तरफ़ ये मेरिडियन होता है। इस मेरिडियन का नाम स्का skin, S K, skin degeneration meridian. फिर डॉक्टर बोल ने कहा कि हमारे रिंग टो में अंदर की तरफ़ जो मेरिडियन होता है इसको इन्होंने कह दिया फैटी डिजनरेशन मेरिडियन, और बाहर की तरफ़ तो हमारा गॉल ब्लैडर होता ही है। और डॉक्टर बोल ने स्मॉल टो में अंदर की तरफ़ किडनी ले डाला, किडनी, और बाहर तो यूवी होता ही है। तो इस तरह से हमने पाया कि हर एक टो में दो दो मेरिडियन होते हैं। चलिए अब आपकी बारी है, अब मैं आपसे पूछूँगा, आप बताएँगे। तो बताइए कि वो कौन सी, वो कौन सा टो है जिसके अंदर जॉइंट डिजनरेशन मेरिडियन पाया जाता है, जिसके माध्यम से हम सभी प्रकार के जॉइंट का इलाज कर सकते हैं? बताइए। जो गलत बताएगा उसका नाम सबके सामने लिया जाएगा। वंडरफुल, एक्सीलेंट। वो कौन सा टो है जिसमें फाइब्रोइड मेरिडियन पाया जाता है, जिसके माध्यम से हम गांठों का, लंप का, फाइब्रोइड का इलाज कर सकते हैं? Fibroid degeneration.
जो लिखे ना वो उंगलियों से इशारा कर दीजिए, चलेगा उंगलियों से। हाँ, कई लोग हैं जो लिखते नहीं है, उनको पता है कि आप, हम क्या इतने लोग लिख रहे हैं तो हम क्यों लिखे, हम तो <laughs> चलिए वंडरफुल। तो थर्ड टो में होता है हमारा फाइब्रो डिजनरेशन मेरिडियन। वो कौन सी फिंगर है जिसमें फैटी डिजनरेशन मेरिडियन होता है? फैटी, फैटी। तो फैटी लिवर का इलाज हम इस उंगली से कर सकते हैं। बताइए कि हमारे मिडिल टो के, मिडिल टो में स्मॉल फिंगर साइड कौन सा मेरिडियन होता है? मिडिल टो में स्मॉल फिंगर साइड कौन सा मेरिडियन पाया जाता है? Skin degeneration meridian, wonderful. हमारे इंडेक्स टो में स्मॉल फिंगर साइड कौन सा मेरिडियन पाया जाता है? हमारे इंडेक्स टो में स्मॉल फिंगर साइड कौन सा मेरिडियन होता है? गजब की बात है, किसी ने भी गलत नहीं लिखा। चलिए एक गलत आ गया, वंडरफुल, आपका ही इंतजार था। ओके <laughs> एक गलत आए तो सुकून मिलता है ना थोड़ा सा। ओके फाइन। अब बताइए, अब देखो जिसने गलत लिखा वो टेंशन मत लीजिएगा, क्योंकि कई बार क्या होता है कि लोग बाद में मुझे मैसेज करते हैं सर वो ऐसा हो गया था, don't worry, बस लिख दिया तो लिख दिया, ध्यान रखिए। अब बताइए कि पैंक्रियाज मेरिडियन कहाँ होता है? पैंक्रियाज मेरिडियन कौन से पैर में होता है? कौन से पैर में होता है पैंक्रियाज मेरिडियन? हाँ, बिग टो में, राइट पैर में। वंडरफुल, ओके। हमारे मिडिल टो में, मिडिल टो में वो उस मेरिडियन का नाम बताइए जो ग्रेट टो साइड होता है, अंगूठे की तरफ होता है। हमारे मिडिल टो में अंगूठे की तरफ पाए जाने वाले मेरिडियन का नाम बताइए। तो रोज रात को सोते समय सारे अंगूठों की मसाज करिए, ऑयल लगा लीजिए, सारे अंगूठों की मसाज करिए, आपके जॉइंट मजबूत हो जाएँगे, आपका, आपके शरीर में फैट का जमाव हट जाएगा, बहुत सारी बीमारियाँ खत्म हो जाएँगी सिर्फ उंगलियों, पैर के उंगलियों की मसाज करने मात्र से। अगर किसी फीमेल को फाइब्रॉइड की प्रॉब्लम है तो ज्यादा दर्द किस उंगली में मिलेगा? पैर में की किस उंगली में ज्यादा दर्द मिलने की संभावना है अगर किसी फीमेल को फाइब्रॉइड की प्रॉब्लम है?
तो मिडिल टो में, मिडिल टो में मिल सकता है, ठीक है। तो thank you so much everyone. कल हम बात करेंगे, कल संडे है फिर भी हमारी क्लास है, कल हम डायबिटीज के बारे में और डिस्कशन करेंगे। हमारा लक्ष्य है कि जो लोग सिर्फ तीन दिन के लिए ज्वाइन कर रहे हैं कम से कम डायबिटीज तो सीख के जाएं, है ना। डायबिटीज आप सिर्फ चार पॉइंट की मदद से डायबिटीज ठीक कर सकते हैं और डायबिटीज के पेशेंट भरे पड़े हैं कश्मीर से कन्याकुमारी तक, पूरे वर्ल्ड में, इंडिया में डायबिटीज के पेशेंट भरे पड़े हैं और हम डायबिटीज को चार पॉइंट की मदद से ठीक कर सकते हैं। जी पूजा जी कुछ बोल रहे हैं आप? Yes yes, unmute.
Like uh, my question is like women's are wearing tea uh, ये toe rings, right?
हाँ yes yes.
Like I have I have like habitual of wearing three toe rings, no?
हम्म
तो लाइक जो चीज हमारा पार्ट अगर हमारा कवर हो रहा है तो क्या वो ऑटोमेटिकली अपने आप प्रेशर में है?
हाँ हाँ हाँ, मतलब टोरिंग इज वेरी साइंटिफिक. जो टोरिंग पहनाई जाती है फीमेल्स को वो बहुत ही साइंटिफिक है, क्योंकि वो अब उससे पॉइंट एक्टिवेट होता है, है ना, point.
Like after thumb great toe, हाँ मेरे तीनों फिंगर्स में है and the band is quite thick, तो उसको फिर अगर मसाज।
हाँ हम्म हम्म। तो अब देखिए, अब जब हम जब आगे पढ़ेंगे ना तो आपको समझ में आएगा कि वो जो ज्वाइंट पर जो टोरिंग आप पहने वो भी पर्टिकुलर किस पार्ट का पॉइंट है, ठीक है ना, क्योंकि कुछ पॉइंट इधर है, कुछ इधर है, कुछ इधर है, और जहां रिंग है आपकी वो पर्टिकुलर किस पार्ट का पॉइंट है,
ओके ओके ऑलमोस्ट वो अ, भैया अ, अ, ये नेल के बाद यहाँ जो पार्ट होता है वो यहाँ आता है हमारा।
ठीक है जी। तो आप क्या होगा कि जैसे उदाहरण के लिए कभी आपको लगे कि इसको ये प्रॉब्लम है तो आप कुछ ना करो, वहां एक धागा बांध दो, एक धागा ही बांध दो, तो धागे उसको उसको बोल दो कि भाई हर रोज धागा बदल ले, हर तीन दिन में सात दिन में धागा बदल ले, है ना।
जी। अच्छा। अच्छा।
तो आप बांधो, और धागा बांधने से भी क्या होगा कि हमें कुल मिला के पॉइंट को स्टिमुलेट करना है। आपने सुना कि जब किसी की नाभि खिसकती है ना तो पैर के अंगूठे में लोग धागा बांधते हैं, सुना होगा।
अच्छा। मानते हैं जी।
तो पैर के अंगूठे में धागा बांधने से नाभि का बार बार खिसकना बंद हो जाता है, है ना।
ओके।
क्यों हो जाता है? क्योंकि पैर के अंगूठे में लिवर और स्प्लीन मेरिडियन है। लिवर यानी लिवर का काम है चीजों को, लिवर क्या करता है, लिवर बिंड है।
Very true.
जैसे अगर आपको कंपन को कंट्रोल करना तो भी लिवर को कंट्रोल करना पड़ेगा, तो किसी भी हलचल को कंट्रोल करना तो भी लिवर को कंट्रोल करना पड़ेगा, नाभि बार बार खिसक रही है तो भी लिवर को कंट्रोल करना पड़ेगा। तो पैर के अंगूठे में धागा बांध दिया, उससे बांधने से लिवर कंट्रोल हो जाता है। ये तो बात है number one. Number two, spleen देती है होल्डिंग पावर, पैर के अंगूठे में स्प्लीन भी है। तो इसी तरह से हम पैर के अंगूठे में धागा बांधते हैं तो नाभि खिसकना बंद हो जाती है। तो हम अलग अलग उंगलियों में ऐसा जरूरी, हमारी मोना जी, मोना जी है हैदराबाद की, वो तो धागा बांध के ट्रीटमेंट करती है, वो तो मेरिडियन पर धागा बांधती है, हर मेरिडियन पर धागा ही बांधती है। या फिर नहीं बांधती है तो क्या करती है कि अलग अलग कलर के धागे पेपर टैप से चिपका देती है। धागा समझो उससे ठीक होता है पेशेंट। उनकी रिसर्च है, उन्होंने मुझे बताया।
तो पैर के अंगूठे में बहुत गजब के पॉइंट्स हैं, आपको फाइब्रोइड ठीक करना है, आप उस पॉइंट पर धागा बाँध देना, उस पॉइंट पर उनको बोल देना कि कोई ऑर्नामेंट पहन लो, या उसको मैग्नेट से स्टिमुलेट कर देना, सीट से स्टिमुलेट कर देना, इलेक्ट्रिक डिवाइस से स्टिमुलेट कर देना, ये आपकी चॉइस है, ये आपकी अपनी इच्छा है है ना? करके आप बहुत बढ़िया ट्रीटमेंट कर सकते हो उनका, ठीक है जी। तो चलिए आज की क्लास को यहाँ पर विराम देते हैं, आज की क्लास को समाप्त करते हैं। अब हम कल मिलेंगे, कल हम चर्चा करेंगे इसी पर आगे। कल हमारी फ्री का आखिरी डे होगा, कल है ना, तीन दिन क्लास फ्री की गई थी, उसका एक ही कारण है कि ताकि लोगों को समझ आए। डॉक्टर बोल एक बहुत ही नया सिस्टम है बहुत सारे लोगों के लिए, उनको पता नहीं है कि आखिर है क्या चीज, है ना। लेकिन बहुत सारे लोग तो ऑलरेडी डॉक्टर बोल की प्रैक्टिस करते ही हैं। तो तीन दिन की क्लास करने का एक ही पर्पज है कि अगर आपको लगता है कि ये सिस्टम आपकी हेल्प करेगा तो आप इसको सीख सकते हैं और अपनी प्रैक्टिस में इसको ला सकते हैं। आप चाहे आप का क्लिनिक है या नहीं है, आपका क्लिनिक नहीं है तो भी आप अपने घर परिवार में बच्चों बच्चों को भी ट्रीटमेंट दे सकते हैं, क्योंकि बिना जब निडल लगा के आप ट्रीटमेंट दे दे पाए तो बच्चे भी ले लेंगे, है ना, आराम से। तो चलिए आज की क्लास को समाप्त कर दिया, मिलेंगे कल।
So, uh, uh, one more question भैया.
या हाँ
Like the fatty degeneration finger, the fourth toe, uh, in case if you really want to reduce the fat, adipose tissue from the body, तो अगर हम इसको स्टिमुलेट करते हैं तो फैट रिड्यूस होना शुरू हो जाएगा।
हाँ hmm. जी बिल्कुल होगा, लेकिन इसकी बात हम करेंगे, डिटेल में करेंगे, है ना। We will discuss, ये सब आएगा, कोलेस्ट्रॉल आएगा, फैट आएगा, सब कुछ आएगा, फैटी लिवर आएगा, फैटी पैंक्रियाज आएगा, सब कुछ आएगा वन बाय वन।
Thank you.
ओके चलिए, so let's close the session.
Thank you.
अब कल मिलते हैं। Thank you so much.